नमस्कार, मैं गौरी वर्मा, आप सभी का स्वागत है। देख रहे हैं आप CNEWS Bharat. खबर गोंडा से है। यहाँ मतगणना से पहले एग्जिट पोल को लेकर भारतीय जनता पार्टी यहाँ गदगद नजर आ रही है, तो वहीं समाजवादी पार्टी एग्जिट पोल को पूरी तरह प्रायोजित मान रही है। सपा राष्ट्रीय सचिव मसूद आलम ने बताया कि राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव पहले ही बता चुके हैं कि एग्जिट पोल भाजपा का है। जो जनता का एग्जिट पोल है वो 295 प्लस सीट india गठबंधन को दे रहा है। उन्होंने बड़ा बयान देते हुए कहा कि एग्जिट पोल अधिकारियों पर दबाव बनाने, सपा और गठबंधन के कार्यकर्ताओं का मनोबल गिराने के लिए इस तरह दिखाया जा रहा है। और इस पर राष्ट्रीय सचिव ने कहा कि तमाम चैनलों के एग्जिट पोल 4 जून को हवा हवाई साबित होंगे, लेकिन इसके बावजूद सपा के कार्यकर्ताओं के मनोबल पर इसका कोई असर नहीं पड़ेगा। साथ ही सपा राष्ट्रीय सचिव ने यह भी कहा कि पूर्वांचल की कई सीटों के साथ साथ देवीपाटन मंडल की चारों सीटें सपा जीतेगी। जनता ने इस बार परिवर्तन के लिए वोट किया है। प्रदेश में लगभग 60 सीटों पर गठबंधन के प्रत्याशी जीत का परचम लहराएंगे। देश में भारी बहुमत से गठबंधन की सरकार बनेगी। सुनिए।
गठबंधन को पीछे दिखाया गया है, एनडीए को भारी बहुमत से आगे दिखाया गया है, उस पर क्या कहेंगे आप?
देखिए, इस बात को हमारे india गठबंधन के नेताओं ने और विशेष तौर से माननीय अखिलेश यादव जी ने पहले ही कार्यकर्ताओं को मीडिया के माध्यम से ये बात बता दी है कि ये प्रायोजित भारतीय जनता पार्टी और सरकार का एग्जिट पोल है, ये जनता का एग्जिट पोल नहीं है। जनता का जो एग्जिट पोल है वो 295 प्लस india गठबंधन की है और ये एक अधिकारियों पर दबाव बनाने के लिए, india गठबंधन के कार्यकर्ताओं को मनोबल गिराने के लिए ये एग्जिट पोल कराया गया है। लेकिन हमारे नेताओं ने समय से पहले इसको भांप लिया था और आज पूरे कार्यकर्ताओं को, चाहे वो काउंटिंग के दिन हो या स्ट्रांग रूम की रखवाली हो, पूरे तौर से सजग और सतर्क हैं। 4 तारीख को न अधिकारियों की कोई मनमानी चलेगी, न उनका कोई धांधली चलने पाएगा। 4 तारीख को india गठबंधन भारी बहुमत से इस देश में सरकार बनाएगा।
आप समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय सचिव हैं, ऐसे में आपकी बड़ी जिम्मेदारी होती है, खास करके पूरे प्रदेश में देखना रहता है आपको, कई जगह आप स्टार प्रचारक भी बनाए गए हैं, लेकिन देवीपाटन मंडल के लगभग चारों सीटों पर आपका भ्रमण हुआ है, क्या लगता है देवीपाटन मंडल की कितनी सीटें आप जीत रहे हैं?
जी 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 जी। देखिए, हमने देवी पाटन मंडल समेत पूर्वांचल की बहुत सारी सीटों पर भ्रमण किया है। हम इस मंडल की चारों सीटें जीत रहे हैं और पूर्वांचल में लगभग सभी सीटें जीत रहे हैं। और जो हमारे पार्टी का इंटरनल सर्वे है, 80 में से india गठबंधन 60 प्लस सीटें जीत रही है। पूरी तरह से, चूंकि पार्टी ने बहुत अच्छे टिकट का बंटवारा किया है पूरे प्रदेश में, सारे लोगों को नहीं मिल सकता। मुझे हम लोग सिर्फ पद के लिए राजनीति नहीं करते, इस देश के संस्थाओं को बचाने के लिए, इस देश के संविधान को बचाने के लिए हमने काम किया है। और मुझे लगता है कि पार्लियामेंट और विधायक बनने से, पार्लियामेंट मेंबर और विधायक बनने से ज़्यादा इस देश की जो है संस्थाओं को बचाने की जिम्मेदारी, इस देश के संविधान को बचाने की जिम्मेदारी हम लोगों पर थी, उसको हमने किया है।
एग्जिट पोल में गोंडा में दिखाया गया है कि यहाँ भारतीय जनता पार्टी जीत रही है,
नहीं, ये भी दिखाया गया है, एक चैनल ने तो ये भी दिखाया है कि यहाँ सपा जीत रही है, उसी चैनल ने ये भी दिखाया पहले कि यहाँ सपा जीत रही है, फिर दिखाया भाजपा जीत।
तो कौन सा क्या आम जनता का ओपिनियन नहीं लिया गया?
बिल्कुल आम जनता का कोई बने नहीं लिया गया, ये तो सिर्फ वहां पर भारतीय जनता पार्टी के कार्यालय से जो एग्जिट पोल गया है वो मीडिया संस्थानों ने जारी किया है।
श्रावस्ती क्या स्थिति हुई, आपने बहुत उसका भ्रमण किया है,
मैंने भ्रमण किया, मैं इसलिए कह रहा हूं कि पूरी जिम्मेदारी के साथ कि india गठबंधन गोंडा भी जीतेगी, श्रावस्ती भी जीतेगी और इस उत्तर प्रदेश में 60 प्लस सीटें जीतेगी।
तो
नहीं, हम कह रहे हैं जनता जिसको 4 तारीख को करेगी, लेकिन धांधली नहीं होने पाएगी। धांधली के बल पर कोई भी सदन में नहीं जाने पाएगा, ये बात मैं दावे के साथ कह रहा हूं। और 4 तारीख को समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे अगर कहीं पर भी धांधली की कोशिश हुई।
अगर।
मैं जिम्मेदारी से कह रहा हूं, हमारे नेता ने कहा है कि कार्यकर्ता तैयार है, जान पर अपनी बाजी खेल करके वो जो जनता के जनादेश को बचाने का काम करेगा। जान की बाजी लगाना पड़ेगा तो हमारा कार्यकर्ता लगाएगा और देश की जो जनादेश, जनता का जनादेश है उसे बचाएगा।
गोंडा से सी न्यूज़ संवाददाता मुजीब आलम की रिपोर्ट। इस खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए CNEWS Bharat.